हेलो फ्रेंड्स, मैं मोना और मैं अपना वेट लॉस कैसे कम की हूँ तो वही मैं हेलो फ्रेंड्स, मैं मोना और मेरे चैनल पे आपका हार्दिक अभिनंदन है। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग बहुत अच्छे से होंगे, मैं भी ठीक हूँ। तो मैं अपना कैसे wait loss ki हूँ, पहले मेरा वेट था 65 केजी, उससे भी प्लस ही था, कम नहीं था। लेकिन फिर मैं अच्छा नहीं लग रहा था, मेरा टमी एरिया भी ज़्यादा हो गया था, ये सब भी ज़्यादा बढ़ गया था, फिर ये मेरे चिक्स भी मतलब ज़्यादा फूल गए थे, ये डबल चिन का भी प्रॉब्लम हो गया था। तो सभी लोग बोल रहे थे कि अब वेट कम करो, अच्छा नहीं लग रहा है। और एक साल पहले मेरा ये वाला हाथ मतलब कुछ कारण से ये होती है, यहाँ पे डिसलॉकेट हो गया था। तो इसके वजह से डॉक्टर मुझे बोला था सिक्स छः महीना बेड रेस्ट लेने के लिए, उसका मैं फ़ोटो लगा दूँगी बगल में, तो आप लोग देख लीजिएगा। तो ये तो पूरा डेढ़ महीना मेरा हाथ बंधा हुआ था और डेढ़ में ये सिक्स मंथ मैं बेड रेस्ट पे थी, तो पूरा मेरा वेट बढ़ गया था, एकदम बेकार हो गई थी। तो फिर मैं बत्तीस बार फार्मूला अपनाई, तो ये मेरा पिछले साल हुआ था। तो पिछले साल ही मैं बत्तीस बार फार्मूला अपनाई थी मार्च से, और मार्च से मैं कंटिन्यू की, तीन मंथ ही की थी। तीन मंथ में मेरा दस के जी wait loss हुआ और मेरा वेट फिफ्टी फाइव के जी हो गया। तो मैं फ़ोटो भी शेयर की हूँ आप लोग के साथ और थंबनेल में भी मैं फ़ोटो लगाने वाली हूँ। तो मेरा बहुत अच्छा मतलब wait loss हुआ था और इंच इंचेस भी कम हुए हैं। तो अब मैं उसी को फॉलो कर रही हूँ और कंटिन्यू कर रही हूँ। तो उसके लिए सबसे पहले मैं सुबह में कोई भी जैसे जीरा पानी हो गया, लेमन वाटर हो गया, तो मैं वही यूज कर लेती हूँ। नहीं भी कुछ रहा तो गर्म पानी ही पी लेती हूँ। और, और खाने में मैं नॉनवेज तो बिल्कुल बंद कर दी हूँ। नॉनवेज मैं बिल्कुल भी नहीं ले रही हूँ। नॉनवेज खाने से तो वेट ऐसे भी बढ़ता है, तो नॉनवेज मैं बिल्कुल बंद कर दी हूँ। भात कम खा रही हूँ। हाँ, चाय पीने का आदत बहुत था, चाय पीती हूँ, ऐसा नहीं कि चाय मैं नहीं पीती हूँ, चाय पीती हूँ, कम पीती हूँ। जैसे आ, सारा दिन से रात तक पाँच बार हो जाता था, तो अभी तीन बार हुआ है। अब धीरे धीरे मैं करके ये क्या बोल रही हूँ, अब ग्रीन टी पकड़ूंगी। ग्रीन टी से बहुत wait loss होता है। ग्रीन टी ऐसे भी मैं यूज करती थी, फिर यूज करने वाली हूँ। मैं ग्रीन टी मंगा ली हूँ, तो मैं ग्रीन टी फिर पीने वाली हूँ। और अभी तो मैं छोड़ दी हूँ, थोड़ा ज़्यादा ठंड हो गया था, लेकिन फिर से मैं शुरू करने वाली हूँ। तो अगर अगर आप लोग मेरे इंटरेस्टेड हैं तो आप लोग मेरे साथ कर सकते हैं wait loss. मेरा 55 केजी में इसी को मेंटेन करने वाली हूँ। इससे थोड़ा सा कम होगा, लेकिन इससे ज़्यादा मतलब 55 से 56 तो मैं नहीं करने वाली, कम ही करने वाली हूँ।
यही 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 वेट मुझे मेंटेन कर। तो फ्रेंड्स, मैं बना रही हूँ छेना की सब्ज़ी। तो जब अगर घर में कोई सब्ज़ी ना हो तो हम छेना की सब्ज़ी बना सकते हैं। तो ये मैं बाज़ार से मंगाई थी छेना और इसके लिए मसाला लगता है। ये चाल मगज़, पोस्तो और इधर हरा मिर्च, थोड़ा सा काजू और ये अदरक और जीरा और इन सभी को अच्छा सा पेस्ट एक बना लेना है। और वो मैं बाज़ार से छेना मंगाई हूँ तो इसमें नमक देंगे, हल्का चीनी देंगे और थोड़ा सा मैदा देंगे और खूब अच्छा से इसे मैश कर लेंगे। बहुत अच्छा से एकदम सॉफ्ट साइज़ का मैश बना, मैश करके एक डोसा तैयार हो जाएगा। तो बस इसमें ये सारे सामान मिलाकर और इसे मैदा इसमें इसलिए दिए हैं क्योंकि ये बाइंड होगा, नहीं तो ये बाइंड नहीं होगा, इसे बाइंड करने के लिए ही दिए हैं। और छेना wait loss करने में बहुत काम आता है, तो नॉनवेज से तो ये लाख गुना अच्छा है खाना। तो मैं आज यही बना रही हूँ अपने लिए और ये मेरा सत्रह तारीख का ब्लॉग है। तो ये देखिए छोटी छोटी सी टिक्की मैं बना लूँगी और बना के इसे चिपटा कर दूँगी, जैसा कि मैं दिखा रही हूँ। तो ऐसा ही जितना भी डो है तो सभी को मैं ऐसा ही पूरा रेडी कर ले रही हूँ। इसको बंगला में बोलते हैं chhenar dalna, तो इसका ये भी एक नाम है और हम लोग हिंदी में छेना की सब्ज़ी भी बोल सकते हैं या chhenar dalna भी बोलते हैं। तो देखिए मैं इतना सारा टिक्की बना चुकी हूँ। अब बस मैं इसे तवा में हल्के, ज़्यादा तेल इसमें नहीं लगता है और इसे डीप फ्राई नहीं करना है। तो मैं इसे अभी चार चार पाँच पाँच करके तवा पे अच्छा से सेक ले रही हूँ। तो नॉन स्टिक का ही तवा है मेरा, ये पुराना तवा है और ये बहुत ज़्यादा स्लिप करता है, तो मैं इसी में इसको अच्छा से सेक ले रही हूँ। न्यू वाला तवा में पता नहीं क्यों सट रहा था, तो न्यू वाला तवा में मैं नहीं की, इसी तवा में मैं कर ली। इसमें अच्छा लगता है करना, ये हल्का भी तवा है तो इसका मैं ज़्यादा यूज कर लेती हूँ। ये देखिए कितना अच्छा से सेक आ रहा है। बस ऐसे ही आपको भी, आप भी जब बनाइएगा तो आपको भी ऐसा ही करना है, दोनों तरफ से हल्का हल्का सेक लीजिएगा, ज़्यादा सेकने का काम नहीं है। और ये बस मेरा रेडी हो चुका था। तो इसका अब ये देखिए ये तवा मैं दिखा दे रही हूँ, ये तवा में मेरा नहीं हो रहा था, न्यू ही तवा है और इतना सारा टिक्की मेरा रेडी। और ये देखिए मेरा मसाला भी रेडी हो चुका है और मैं इसे सादा तेल में बनाती हूँ। तो इसमें मैं जीरा का फ़ोरन दे दी हूँ और ये जब अच्छा से चटक जाएगा तब इसमें जो भी मैं मसाला पीस के रखी हूँ काजू पेस्ट वाला, तो मैं इसमें डाल दूँगी। और काजू के पेस्ट का जब मैं मसाला डालूँगी तो देखिए मैं संग संग करके दिखा दे रही हूँ और मैं फास्ट फॉरवर्ड नहीं की हूँ, नॉर्मल ही दिखा रही हूँ। तो जो भी मैं पेस्ट पीस कर रखी थी तो सारा पेस्ट मैं इसमें डाल दी।
और बाटी जो था तो उसमें भी मैं पानी डाल के इसमें सारा डाल चुकी हूँ, क्योंकि उसमें बहुत सारा लगा था और काजू का पेस्ट मतलब इसका झोल बहुत ज़्यादा ही मुझे टेस्टी लगता है। और इसी टाइम में मैं इसमें नमक ऐड कर दूँगी और इसमें चीनी भी थोड़ा सा ऐड कर दूँगी। चीनी से इसका स्वाद और डबल हो जाता है। और बिना हल्दी के हम लोग खाना नहीं बनाते हैं तो थोड़ा सा ना मात्रा का मैं इसमें हल्दी दे दी हूँ। हल्दी शुभ होता है, ज़्यादा नहीं दी हूँ, थोड़ा सा दी हूँ तो ये अच्छा लगता है। और इसमें चीनी और डालने से इसका स्वाद और बढ़ जाता है। इसे कंटिन्यू चलाना है, नहीं चलाएँगे तो ये बैठ जाएगा <clears throat> क्योंकि काजू का पेस्ट है तो जल्दी नीचे बैठ जाता है, इसीलिए इसे कंटिन्यू चलाते रहना है। वैसे तो ये ए, मतलब छेना का सब्ज़ी लहसुन और प्याज में भी बनता है, पर मैं इसे niramish ज़्यादा बनाती हूँ, niramish ज़्यादा अच्छा लगता है खाने में। तो ये देखिए मेरा पेस्ट रेडी हो गया था और इसमें जितना झोल लगेगा बस उतना ही इसमें पानी डालना है। तो मुझे जित जितना इसमें था, जितना झोल रखने का था तो उसमें उतना में ही मैं पानी डाल दी, थोड़ा सा और नमक ऐड कर दी। मुझे लग रहा था कि थोड़ा सा कम हो जाएगा। और जब अच्छा से खौलने लगेगा तभी मैं इसमें टिक्की ऐड कर दूँगी। ये अच्छा से खौल रहा है तो सारी टिक्की मैं एक एक करके इसमें सारे को डाल दूँगी। आइए अभी टिक्की मैं अभी इसमें डाल रही हूँ तो ये सब नीचे जाके बैठ जा रहा है। और ये जब अच्छा से इसमें इसके अंदर सब झोल चला जाएगा टिक्की के अंदर तो ये पूरा ऊपर फूल फूल कर आ जाएगा। ये देखिए आ भी गया है और सारा फूल जाता है और बहुत ज़्यादा ही सॉफ्ट भी हो जाता है। और ये इसका मतलब इसका जो ग्रेवी है तो हमें जितना थिक रखना है उतना ही इसे मतलब खौलाना ही या जलाना है जो भी बोले। और इसमें इसी टाइम में मैं बटर ऐड कर देती हूँ। हम लोग इसमें घी भी डाल सकते हैं, पर मैं बटर डाल रही हूँ। बटर से इसका स्वाद और बढ़ जाता है। और ये टेस्टी सा सब्जी बहुत अच्छा लगता है खाने में, कभी आप लोग ट्राई कीजिएगा। ये पनीर से भी ज़्यादा अच्छा होता है, एकदम सॉफ्ट होता है, एकदम पूरा सॉफ्ट, मुंह में जाते ही पूरा घुल जाता है। तो मैं वैसे भी 32 बार का फार्मूला अपनाई हूँ, तो मैं ज़्यादा रिच खाना नहीं खाती हूँ, तो जो नॉर्मल सा खाना तो मैं अपने लिए ही बनाती हूँ। भले मेरे हस्बैंड जी या मैं बेटे के लिए कुछ और बना दूँ, पर अपने लिए मैं सिंपल सा खाना बनाती हूँ। और ये देखिए मेरा रेडी हो चुका है छेना का सब्ज़ी और ये पूरा ठीक हो चुका है। इसे खाने में बहुत ज़्यादा ही टेस्टी लगेगा। और फ्रेंड्स बताइएगा कि आप लोगों को ये रेसिपी कैसी लगी है और कमेंट में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा, आधा अधूरा नहीं देखिएगा। और प्लीज़ मुझे सपोर्ट कीजिएगा, क्योंकि आप लोगों के सपोर्ट के बिना कुछ नहीं होने वाला है। तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट कीजिए। और इसी के साथ आज का मेरा ये ब्लॉग भी शेष होता है। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में।